तो हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे और आपके अपने यूट्यूब चैनल Akshit creation में। तो दोस्तों, आज मैं आप लोग को बताने वाला हूं कि play store ki id kaise banate hain। जैसे कि बहुत से फ्रेंड्स के फ़ोन में दिक्कत आती है कि ये जो play store है इसकी आईडी उनको नहीं पता है और यहाँ पे कुछ ऐसा पॉपअप शो होता है, play store में कुछ आईडी मांगता है। तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि उसको gmail Id बोलते हैं, जो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि gmail Id मेरा मांग रहा है। अगर मेरे पास नहीं है email id तो मुझे वो email id kaise बनानी है, play store ki id kaise बनानी है, वो मैं आज आप लोग को बताऊंगा। तो दोस्तों, देर न करते हुए हमारे चैनल से जुड़े रहें और हमारे चैनल को यहाँ जो रेड वाला ऑप्शन है सब्सक्राइब का, उस पर प्रेस सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन प्रेस करके ऑल प्रेस कर लीजिए। तो दोस्तों, आज चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हेलो
तो कैसे आप लोग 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 लोग।
तो दोस्तों, सबसे पहले हमें आ जाना है क्रोम ब्राउज़र में। क्रोम ब्राउज़र में आने के बाद यहाँ पे सर्च करना है, यहाँ पे सर्च करना है दोस्तों create a Gmail account, C R E A T create Gmail account. यहाँ देखिए लिखा हुआ आ जा रहा है, इस पर हम क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ से सबसे ऊपर वाले पे क्लिक नहीं करना है, यहाँ से नीचे चले आना है और नीचे आने के बाद यहाँ चार नंबर पे यहाँ लिखा हुआ है क्रिएट ए गूगल अकाउंट, यहाँ पे क्लिक कर देना है। जस्ट क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस शो होगा। तो यहाँ पे आपको फर्स्ट नेम अपना डाल लेना है। जैसे मेरा नाम अक्षित राज है तो मैं यहाँ पे टाइप कर लेता हूँ अक्षित, लास्ट नेम में राज टाइप कर देना है। यहाँ पे आप आपको जो भी यूज़र नेम बढ़िया लगे वो यूज़र नेम आप टाइप कर सकते हैं। तो मैं यहाँ Akshit zero nine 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 type कर लेता हूँ। फिर मुझे अपना पासवर्ड चुनना है तो मैं अपना पासवर्ड यहाँ से टाइप कर ले रहा हूँ। दोस्तों, आप लोग भी अपना पासवर्ड टाइप कर लेना। तो मैं टाइप कर लेता हूँ पासवर्ड। कंफर्म पासवर्ड में फिर वही पासवर्ड जो आपने अभी टाइप किया है वही टाइप कर लेना है। टाइप करने के बाद आप यहाँ नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपके पास कुछ ऐसा पॉपअप शो होगा। यहाँ से फ़ोन नंबर डालना है, यह ऑप्शनल है, आप नहीं भी डाल सकते। रिकवरी ईमेल एड्रेस मांग रहा है, ये भी ऑप्शनल है। रिकवरी ईमेल का मतलब है कि अगर आप अपने मान लिया ईमेल का पासवर्ड भूल जाते हो तो अगर कोई दूसरा ईमेल डाले हो तो उस पर ओटीपी मंगा सकते हो। तो मैं यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ अपना सेलेक्ट कर ले रहा हूँ। तो दोस्तों, आप लोग मेरे चैनल से जुड़े रहें, वीडियो थोड़ा सा भी स्किप ना करें वरना आपको वीडियो समझ में नहीं आएंगे। तो यहाँ से आपको सिलेक्ट कर लेना है जेंडर, मेल या फीमेल। आप अगर जेंट्स है तो मेल सेलेक्ट करेंगे, लेडीज़ है तो फीमेल सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपके पास कुछ ऐसा पॉपअप शो होगा। यहाँ नीचे जाकर I agree पे क्लिक करेंगे। I agree पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा पॉपअप शो होगा जो अभी आपको दिखाई दे रहा है। तो दोस्तों थोड़ा सा नेटवर्क प्रॉब्लम है, देखिए हमारा ईमेल अकाउंट क्रिएट हो चुका है। तो दोस्तों हमने जो अपना यूज़र, यूज़र नेम डाला था यहाँ देख सकते हैं आ चुका है, Akshit, Akshit zero nine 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 at the rate Gmail dot com. तो दोस्तों इसी तरह आपको जीमेल, जीमेल अकाउंट बना लेना है और फिर यहाँ से आपको प्ले स्टोर में आना है। प्ले स्टोर में आने के बाद आपको साइन इन कर लेना है। साइन इन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने यहाँ पे Gmail ID, Gmail ID डालने का ऑप्शन आएगा। तो यहाँ पे हम डाल लेंगे A K S H I T Akshit zero एक दो तीन चार पाँच, पाँच टाइम नाइन है at the rate Gmail dot com. यहाँ से आने के बाद यहाँ नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पासवर्ड डालना है। तो मैं वहाँ, वहाँ पे मैंने जो पासवर्ड बनाया था वो पासवर्ड मैं यहाँ चूज़ कर ले रहा हूँ। चूज़ करने के बाद आप भी अपना पासवर्ड जो भी बनाए रहेंगे उन्हें याद रखेंगे। याद रखने के बाद यहाँ नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपका ईमेल आईडी यहाँ पे आ चुका है। नीचे स्क्रॉल करेंगे। स्क्रॉल करने के बाद येस I am इन पर क्लिक करेंगे। येस I am इन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको एक, एक वेलकम मैसेज आएगा। यहाँ पे I agree पे क्लिक करेंगे। I agree पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपका प्ले स्टोर, तो दोस्तों देख सकते हैं यहाँ स-, आ, कुछ ऐसा ऑप्शन आएगा। उसके बाद बैकअप टू गूगल ड्राइव, अगर आपको अपना फ़ोटोज़ गूगल ड्राइव को बैकअप करना है तो यहाँ पे इसको ऑन कर देंगे, अगर नहीं करना है तो इसको ऑफ़ कर देंगे। ऑफ़ करने के बाद यहाँ पे एक्सेप्ट पे क्लिक कर देंगे। तो दोस्तों एक्सेप्ट करने के बाद आपके सामने आपका प्ले स्टोर खुल के आ जाएगा। प्ले स्टोर खुलने के बाद यहाँ पे येस I want to पे क्लिक करके आप ओके लॉगिन हो जाएंगे। होने के बाद यहाँ पे यहाँ से आप जो चीज़ चाहें यहाँ से डाउनलोड करके आप लाभ ले सकते हैं। तो दोस्तों कैसा लगा हमारा वीडियो? आशा करता हूं कि हमारा वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो हमारा पसंद आया हो तो हमारे चैनल को यहाँ लाल कलर का जो सब्सक्राइब बटन है उस पर प्रेस करके सब्सक्राइब कर लीजिए। और सब्सक्राइब करने के बाद दोस्तों हमारे वीडियो को लाइक ज़रूर कर दे और कमेंट करें कि आपको वीडियो कैसा लगा। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।